लालची लोमडी की कहानी लालची लोमडी की कहानी में यहा है कि एक बार की बात है, एक जंगल में एक चालाक लोमडी रहा करती थी. गर्मियों के दिन थे और वहाँ भूख से परेशान होकर जंगल में भटक रही थी. बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोम्री को एक खरगोश मिला लेकिन खरगोश मिलने के बाद लोम्री ने खरगोश को खाने की बजाए उसे छोड़ दिया क्योंकि वह इतना छोटा था कि उसे खाने से लोम्री का पेट कहां भरने वाला था इसके बाद लोमडी आगे बढ़ी फिर से जंगल में भटकने लगी कुछ देर जंगल में भटकने के बाद भूखी लोमडी को एक हिरन दियर दिखा हिरन को देखते ही लोमडी के मुँँ में पानी आ गया लोम्री हिरन को पकड़ने के लिए उसके पीछे दोडने लगी लोम्री ने अपनी पूरी ताकत से हिरन का पीछा किया पर हिरन लोम्री की पकड़ में नहीं आया अब लोम्री खाने की तलाश में बहुत ही ठक चुकी थी जब लोम्री के हाथ हिरन भी नहीं लगा तो लोम्री सोचने लगी कि इससे अच्छा होता वह छोटे से खरगोश को ही खा लेती जिसको उसने छोड़ा था कुछ देर आराम करने के बाद लोम्री खरगोश को धूंदने के लिए फिर से जंगल में भटकने लगी जंगल में खरगोश को धूंदते हुए लोम्री वहाँ पहुची जहां उसने खरगोश रैबिट को देखा था लेकिन लोम्री को वहाँ खरगोश नहीं दिखा ठक हार कर लोम्री को अपनी गुफा में लोटना पड़ा जिसके बाद कई दिनों तक भूखी लोम्री अपनी गुफा में भूखा रहना पड़ा और बहुत दिन बीट जाने के बाद लोम्री को खाना मिला